नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 17 मार्च 2022 और देख लेते हैं Indian Express और हिंदू के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में editorial पेजेस से डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले जो हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे वो रहेगा the toll on women. इस आर्टिकल में हम टीबी बर्डन के बारे में जानेंगे कि ट्यूबरक्लोसिस का कितना बर्डन है वुमेन पे। इसके आगे दूसरा जो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा the notion of de-dollarisation, कि यूएसए की जो करेंसी है डॉलर, उस पर डिपेंडेंसी को रिड्यूस करने के लिए डिफरेंट कंट्रीज एफर्ट्स कर रहे हैं, क्योंकि इसका एक तरीके से ऑफेंसिव वेपन की तरह यूज़ किया जाता है यूएसए के द्वारा। ठीक है, तो ऐसे में क्या प्रोविजन है वो जानेंगे। और एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे हिंदू का, जिसमें हम जानेंगे कि रिन्यूएबल Energy को हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं और क्या-क्या हमारी अप्रोच होनी चाहिए रिन्यूएबल Energy या Clean Energy को प्रमोट करने के लिए। तीन आर्टिकल से तीनों को देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है the toll on women. इस आर्टिकल को लिखा है हीना गावित जी के द्वारा। देखो, इनका ये कहना है कि कोविड से तो हम निकल गए हैं, पर अभी सिचुएशन देखें तो टीबी क्राइसिस अभी भी ख़त्म नहीं हो रहा है और इसका ज़्यादा असर किस पे है, वुमेन पे। अगर हम डेटा पे जाएं तो लगभग 1.5 मिलियन लोग टीबी से मरे हैं 2020 में। और इंडिया में अगर बात करें तो टीबी की वजह से जो फैटिलिटी रेट है वो पहले 17% थी 2019 में, जो कि बढ़कर के 20% हो चुकी है। तो ये चीज़ क्या शो कर रही है कि पेंडेमिक के आड़ में ट्यूबरक्लोसिस का जो इशू है, कौन सा, कि कोविड के कोविड पे ज़्यादा ध्यान दे दिया और टीबी को हमने कहीं इग्नोर कर दिया। इस बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था, पर कुछ एडिशनल पॉइंट्स आप कर सकते हो एड ऑन। ठीक है, तो ऐसे में अभी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया और centre for global health research, इनके हिसाब से देखें, इन्होंने एक जॉइंट रिपोर्ट रिलीज़ की है। वो ये कि हमारे देश में अगर जो डेथ, वुमेन में जो डेथ का कारण है ना, उनमें पांचवा सबसे बड़ा कारण है टीबी, ट्यूबरक्लोसिस। इसके अलावा जो वुमेन जिनकी एज 30 से उनहत्तर साल है, 30 टू 69 ईयर्स एज की जो लिमिट में जो वुमेन है हमारे देश में, उनकी फैटिलिटीज़, उनकी डेथ का, डेथ में 5% कंट्रीब्यूशन जाता है टीबी का। अब आप देख लो टीबी का बर्डन वुमेन पे कितना ज़्यादा है। इसके आगे अगर देखें, मेन एंड वुमेन दोनों को देखो इसका, इस बीमारी का खामियाजा भुगतना पड़ता है, पर वुमेन पेशेंट्स की अगर बात करें तो उनको सोशो इकोनॉमिक प्राइस भी देनी पड़ती है। जैसे कि अगर किसी लेडी को टीबी इन्फेक्शन है तो उस लेडी को सोशली ऑस्ट्रासाइजेशन का सामना करना पड़ेगा। That means उनको समाज से बहिष्कृत कर दिया जाता है या फिर उनको बिल्कुल एक कहते हैं ना आइसोलेट करके उनको ट्रीटमेंट मिलता है। दूसरा, उनकी जो एक होती है ना कि मैरिटल प्रॉस्पेक्ट, एक माता के लिए जो एक बिहेवियर होना चाहिए एक फैमिली का, वहाँ पर भी उनको इम्पैक्ट देखने को मिलता है। साथ में केवल उनकी फिजिकली जो चैलेंज आ रहे हैं टीबी के, उतने से ही काम नहीं होता है, इसके अलावा भी जो एक पेट्रियार्कल सोसाइटी का जो इशू है, जिसके चलते कहीं ना कहीं वुमेन को पहले से ही साइडलाइन में कर रखा है, उसका भी असर देखने को मिलता है। तो ऐसे में एक जो हेल्थ को इम्प्रूव करने का जो तरीका हो सकता है ना, उस तरीके में मैन और वुमेन में दोनों में डिफरेंस देखने को मिलता है। आज अगर देखें तो जितना भी प्रॉपर फैसिलिटीज़ अवेलेबल है टीबी को ट्रीट करने के लिए, उसका एक्सेस बहुत ही कम औरतों का अवेलेबल है जो टीबी इन्फेक्टेड है। तो ज़रूरत क्या है एक मल्टी प्रॉन्स्ड अप्रोच की, जिसमें ये बैरियर्स जो भी आ रहे हैं ना, चाहे सोशो इकोनॉमिक बैरियर्स की बात करो या फिर एक्सेसिबिलिटी बैरियर्स की बात करो, उनको हमें करेक्ट आउट करने की ज़रूरत है। तो ज़रूरत है कि गवर्नमेंट में बेसिकली जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उनको इसके लिए ज़्यादा अप्रोच पे काम करना होगा। तो ऐसे में 2019 में हेल्थ मिनिस्ट्री, हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर में centre for centre central TB division develop किया गया था, जिसमें यही था कि भाई जेंडर रिस्पॉन्सिव अप्रोच हम तैयार करेंगे टीबी को रोकने के लिए इंडिया में। ठीक है, अभी ये देखो इस डॉक्यूमेंट में जो भी अप्रोच तैयार की गई थी, जो भी एक सेंट्रल थीम थी, वो ये कि वुमेन के सामने जो चैलेंजेस आ रहे हैं उनको ठीक करना, उन चैलेंजेस को ख़त्म करना। ऐसे में दिसंबर 2021 में एक पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस भी ऑर्गेनाइज होती है और उस कॉन्फ्रेंस का नाम, कॉन्फ्रेंस की जो थीम थी वो थी वुमेन विनिंग अगेंस्ट टीबी। और ये ऑर्गेनाइज किसने करवाई थी? Ministry of women and child development के द्वारा, कि टीबी जैसी बीमारियों को ख़त्म करने के लिए हमें जेंडर रिस्पॉन्सिव पॉलिसी बनानी होगी, क्योंकि हमारे यहाँ पर जेंडर बायसनेस देखने को मिलती है। साथ में जो और पॉलिटिकल लीडर्स हैं, for example vice president of India, इन्होंने भी अपनी तरफ से, ये कॉन्स्टिट्यूशनल लीडर है राइट, तो उनके हिसाब से इन्होंने भी कहा कि हमें न्यूट्रिशनल सपोर्ट भी देने की ज़रूरत है। देखो सीधी सी बात है, बीमारी एक शरीर पर हावी कब होती है? इन्फेक्शन सबको होता है, पर ज़्यादा डेडलीस्ट किसके लिए साबित होती है? जिसकी बॉडी में इम्यूनिटी ना हो, या फिर न्यूट्रिशनली अगर देखें तो वो वीक हो। तो ऐसे में न्यूट्रिशनल सपोर्ट देना ज़रूरी है बच्चों को और औरतों को, तो जैसे ये टीबी की जो सर्विसेज हैं वो फिर बाद में अप्रोच कर पाएंगी। कैसे कि सीधी सी बात, अगर किसी को इन्फेक्शन है और उसकी बॉडी अगर इम्यून है और अच्छी न्यूट्रिशनल इंटेक है, खाना अच्छा मिलता है उनको, तो फिर टीबी का इन्फेक्शन हो भी गया तो जो दवाइयाँ दी जाएंगी वो इफेक्टिवली काम कर पाएंगी। तो ऐसे में न्यूट्रिशनल वैल्यू किस सेक्शन में कम है हमारे सोसाइटी में? सोशो इकोनॉमिकली वीकर बैकग्राउंड से आने वाली जो औरतें हैं उनमें ये प्रॉब्लम है। तो ऐसे में न्यूट्रिशनल वैल्यू और टीबी का प्रॉपर ट्रीटमेंट, ये दोनों चीज़ें जब मिलेगी, वो भी किस बेसिस पे, एक तरीके से जेंडर रिस्पॉन्सिव मैनर में, ऐसा नहीं कि हाँ फीमेल जो है वो पीछे रह गई, तो ऐसे में ये बीमारी ख़त्म नहीं हो पाएगी। तो ऐसे में यहाँ पर राइटर जो है वो कुछ पॉलिटिकल विल शो करने की बात कर रही हैं कि कैसे पॉलिटिकल लीडर्स काम कर सकते हैं अपने खुद के एक एरिया में, खुद के डोमेन में जो वुमेन है उनको टीबी से बचाने के लिए। तो अब देखते हैं वो एक एक।
सबसे पहला सजेशन तो ये दिया जा रहा है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं उनको ज़रूरत है कि वो साथ में आए और जो इशू है उसको प्रॉपर हाईलाइट करे रेलेवेंट फोरम्स पे और स्पेसेस पे। जैसे मान लो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे मीटिंग होती है टीबी को कंट्रोल करने के लिए, नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, वहाँ पर जब प्रॉपर एंगेजमेंट होगी, डिस्कशंस होंगे और इशू को हाईलाइट किया जाएगा, तब ही तो काम हो पाएगा। तो ऐसे में राइटर जो है वो बोल रही है कि मैं खुद अपने कलीग्स, वैसे ये एम पी इलेक्टेड हैं, ठीक है, तो इनका भी यही कहना है कि मैं अपने कलीग्स के साथ में यही बात करती हूँ, क्यों ना हम टीबी प्रोग्राम्स को लेकर के, जो टीबी को कंट्रोल करने के लिए जो प्रोग्राम्स कंडक्ट करा रही है सरकार, उसके लिए क्यों ना हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या कम्युनिटी लेवल पे एंगेजमेंट करें लोगों के साथ में, और उसमें ये भी इंश्योर किया जाए कि विमेन लीडर्स हैं उनका पार्टिसिपेशन हो। तो पहला तो ये हो गया कि आप एंगेजमेंट राइज करो। दूसरा ये कि एक प्रॉपर काउंसलिंग नेटवर्क स्ट्रेंथन होना चाहिए, जिससे क्या है कि जो औरतें बीमार हैं और अपनी बीमारी को कहते हैं ना कि कहीं ना कहीं छुपा के रखती हैं या फिर सेकेंडरी मानती हैं खुद को फैमिली में, उनको एम्पावर करना, कम से कम अवेयरनेस तो फैलाना। देखो होता क्या है हमारे घरों में, सबसे पहले बच्चों को या फिर जो मेल कैंडिडेट होते हैं उनको खाना खिलाया जाता है या बड़ों को, और फिर सबसे लास्ट में हमारे यहाँ पे औरतें खाना खाती हैं। तो ऐसे में जब इंटेक में ही इतना पार्शियलिटी देखने को मिल रही है तो इसका असर फिर बाद में लॉन्ग टर्म में देखने को मिलता है। फिर बाद में बीमारी भी अगर कोई आती है तो उसको फिर इग्नोर ही किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या ज़रूरत है कि पेशेंट कोई भी हो और वो ट्रीटमेंट चाहे गवर्नमेंट हॉस्पिटल से ले या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल से ले, उनके लिए प्रॉपर कैपेसिटी बिल्डिंग करने की ज़रूरत है। फैमिलीज़ को एजुकेट करने की ज़रूरत है कि भाई औरतों को भी आप इक्वल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करो। ऐसा नहीं कि औरत है चलो बाद में देख लेंगे, कोई इशू नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक इंक्लूसिव मैनर में काम करना होगा। तीसरा सजेशन दे रहे हैं राइटर कि न्यूट्रिशनल नीड्स हैं वुमेन की, उस पर ध्यान देना होगा जिससे कि उनका इंटेक है वो प्रॉपर हो जाए। अब हमारे पेट्रियार्कल नोशन है, सीधी सी बात है, सोसाइटी में खाना सबसे लास्ट में खाती है, तो बचा हुआ मदर इंडिया मूवी आपने देखी हो नरगिस दत्त की, तो उसमें यही चीज़ बताई गई थी, तो बोला इन चीज़ों को करेक्ट करना होगा। वैसे तो चलो ठीक है, सर की सरकार के द्वारा एक निक्षय पोषण योजना चला रही, चलाई जा रही है, जिसके तहत अभी तक मतलब लगभग लगभग 200 करोड़ रुपए तक का खर्चा किया जा चुका है, जिसमें जो भी वुमेन टीबी पेशेंट हैं उनके अकाउंट में सीधा 500 रुपये मंथली ट्रांसफ़र कर दिया जा जाता है, जिससे कि वो अपना इंटेक है उसको थोड़ा ठीक कर सके। और, और इंटेक जब ठीक होगा, फूड इंटेक, न्यूट्रिशनल वैल्यू या न्यूट्रिशनल स्टैंडर्ड बॉडी का वो बढ़ेगा, तो फिर टीबी के अगेंस्ट में जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी अच्छे से काम कर पाएगा, इम्यून सिस्टम भी अच्छे से काम कर पाएगा।
ऐसे में एक proper inter departmental coordination establish करने की भी ज़रूरत है। जैसे हम एक तरफ तो न्यूट्रिशन की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ हम इस टीबी जैसी बीमारी को ट्रीट करने की बात कर रहे हैं। तो ऐसे में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और ministry of health and family welfare के बीच में एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होगा, तो इससे क्या होगा, एक रिच प्रोटीन रिच डाइट भी देनी पॉसिबल हो पाएगी टीबी पेशेंट को, और जिससे क्या होगा कि फिर वो बैलेंस डाइट लेंगे और फिर ट्रीटमेंट मिल जाएगा, तो ऐसी बीमारी को रोकना मुश्किल नहीं होगा। चौथा सजेशन दे रहे हैं कि कम्युनिटी लेवल पे होता है ना कि हाँ एक एक्यूरेट मैसेजिंग होनी चाहिए टीबी से संबंधित, कि भाई टीबी के क्या सिम्टम्स हैं, ऐसे सिम्टम्स अगर किसी को फील हो रहे हैं तो आप दिखाओ डॉक्टर को, या फिर अगर आप जेंडर इश्यूज़ पे फंसे पड़े हो कि हाँ जी औरत है, हो गई तबीयत ख़राब, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे में कम्युनिटी लेवल पे एक्यूरेट मैसेजिंग डिक्लेयर होनी चाहिए, जिससे क्या अवेयरनेस आएगी, तो अवेयरनेस से ही हम इस तरीके के मैनेसेस को कंट्रोल कर पाएंगे। तो ऐसे में एट्थ ऑफ मार्च को वुमेंस डे ऑब्जर्व किया जाता है। तो इसमें केवल होता है ना कि वुमेन इशू जो हाईलाइटेड है सिर्फ इन्हीं पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, हमें थोड़ा और इन डीप जाने की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल पब्लिक हेल्थ, जिसमें टीबी अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम का कारण है। तो हम जो सपना देख रहे हैं ना टीबी मुक्त भारत, वो तभी हो पाएगा जब ये एक कहते हैं ना कि है, अच्छी हॉलिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए, तब जाकर के ये करेक्शन आ पाएंगे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the notion of de-dollarisation. Article को लिखा है सच्चिदानंद शुक्ला जी ने। तो इनका ये कहना है कि जिस तरीके से अभी रशिया ने एग्रेशन दिखाया यूक्रेन में, तो उसके बाद में स्विफ्ट सैंक्शंस लगा दिए गए रशिया पे कि जो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं इंटरनेशनल वो रशियन बैंक्स अब कंडक्ट नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को लेकर के एक तरीके से एक ट्रेंड चल पड़ा है कि यूएस जो है वो अपनी डॉलर की जो डोमिनेंस है इंटरनेशनल ट्रेड में या इंटरनेशनली जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो कंट्रीज़ अपने पास में रखते हैं उसमें डॉलर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। डॉलर डोमिनेटेड एक ग्लोबल बैंकिंग सिस्टम बन चुका है। तो इस चीज़ पर अब क्वेश्चन आने लग गए हैं कि यूएसए तो इस तरीके से एक ऑफेंसिव वेपन की तरह यूज़ करेगा, ठीक है, आज तो चलो रशिया ने तो एग्रेशन दिखाया, पर कल को ना यूएसए जो है वो अपने हिसाब से अपनी मनमानी करनी शुरू कर देगा, जैसे कि ईरान के साथ में होता है कि ईरान पे सैंक्शंस लगा दिए, ईरान जो है वो डॉलर्स में ट्रेड नहीं कर पा रहा है, तो इंटरनेशनल ग्लोबल जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उसके साथ में एंगेजमेंट्स नहीं है उसकी प्रॉपर। तो ये तो एक यूनिलेटरल कदम उठाने का तरीका हो गया। तो ऐसे में वर्ल्ड की कई इकोनॉमीज़ हैं जो कि de-dollarisation की तरफ मूव कर रही हैं।
ठीक है, इससे क्या है कि ग्लोबल सप्लाई चेन में जो डॉलर का जो रोल है उसको रिड्यूस किया जाए ट्रेड में, और साथ में जो ग्लोबल फॉरेन ग्लोबली जो फॉरेक्स मार्केट है, जैसे हमारे यहाँ पर भी हम भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रखते हैं कि हाँ जी इंटरनेशनली हमें ट्रेड करना है या कोई भी चीज़ की ज़रूरत होती है इंटरनेशनल मार्केट में, तो हम डॉलर की वैल्यूएशन में ही करते हैं ज़्यादातर। तो इस केस में क्या होता है कि कहीं ना कहीं डिपेंडेंसी यूएसए की पॉलिसीज़ पे हो गई कि यूएसए की पॉलिसी कुछ भी डिसाइड होगी उसी के हिसाब से काम चलेगा। तो ऐसे में अब नए ऑप्शंस को एक्सप्लोर किया जा रहा है डिफरेंट कंट्रीज़ के द्वारा। आज देखो अलग अलग जो सेंट्रल बैंक्स हैं वर्ल्ड के, उन्होंने यूएस डॉलर के अलावा यूरो, गोल्ड, रेनमिनबी इन पर फोकस करना शुरू कर दिया कि भाई क्यों ना हम भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को डाइवर्सिफाई करें। इसी प्रोसेस को बोला जा रहा है de-dollarisation, कि डॉलर पे डिपेंडेंसी खत्म करना इंटरनेशनल ट्रेड में एंड फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। तो ऐसे में आप देखो कि जियोपॉलिटिकल रिस्क बहुत ज़्यादा है, यूएस अपनी मनमानी करने की कोशिश कर सकता है, ऑफेंसिव वेपन की तरह यूज़ कर सकता है। तो इसी का एक रिजल्ट क्या है कि जैसे ही स्विफ्ट सैंक्शंस अभी डिक्लेयर किए गए तो रशिया और चाइना ने अपने नए पेमेंट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया और उसके ऊपर काम भी करना शुरू कर दिया है। तो रशिया का तो देखो स्विफ्ट के लिए ऑल्टरनेट क्या तैयार किया हुआ है, एस पी एफ एस, जिसको बोला जा रहा है system for transfer of financial message. और चाइना के द्वारा जो है वो सी I P S develop कर रखा है चाइना ने, cross border interbank payment system. तो इसमें क्या है कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस जो भी होंगे उसमें अब स्विफ्ट को बाईपास करने की तैयारियां दोनों कंट्रीज ने कर रखी है और दोनों के बीच में ट्रेड भी अभी कंटिन्यू है। तो इस केस में क्या है कि जो स्विफ्ट में डॉलर डोमिनेटेड एक ट्रेड होती है या फिर जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं बैंक्स के बीच में, उसको यहाँ पर बाईपास करने का प्रोविज़न हो गया कि नहीं। तो इसी तरीके से de-dollarisation जो है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है। और एक तरीके से हम देखें तो जिस मल्टीपोलर वर्ल्ड की हम बात करते हैं, इंडिया हमेशा एक चीज़ बोलता है कि भाई बाईपोलरिटी या यूनिपोलर वर्ल्ड नहीं होना चाहिए, होना चाहिए मल्टीपोलर वर्ल्ड, जहां पर एक सुपर पावर ना होने की बजाय बहुत सारी सुपर पावर्स हों जो कि अगर एक भी एग्रेशन दिखाए तो दूसरा काउंटर कर सके उसको, राइट, एक वर्ल्ड कम्युनिटी के लिए बेनिफिशियल काम कर सके। तो ऐसे में मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात भी आए तो फिर इसका मतलब हो गया कि हर एक कंट्री के पास में इकोनॉमिक और मॉनेटरी पॉलिसी में ऑटोनॉमी होनी चाहिए। इसका मतलब कि भाई हम हमारे हिसाब से हमारी मॉनेटरी पॉलिसी तैयार करें। आज हम कितना पढ़ते हैं कि यूएसए में इंटरेस्ट रेट राइज हो गई तो हमारे यहाँ पर ये प्रॉब्लम हो गई, राइट, कि जो एफपीआई है वो विड्रॉ हो गया। अगर यूएसए में इंटरेस्ट रेट राइज हो रही है ना, इंग्लैंड की इंटरेस्ट रेट राइज होने का इतना असर नहीं है जितना हमारे यूएसए के इंटरेस्ट रेट राइज होने का असर है। क्यों? क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है उसमें ज़्यादातर हमारे पास में डॉलर्स अवेलेबल होते हैं ना, तो उस केस में क्या हो गया, डॉलर की वैल्यू रुपए के कंपैरिजन में ऊपर नीचे जो वेरिएशन आता है, डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन, तो उसका असर सीधा हमारी इकोनॉमी पे रहता है। तो ऐसे में हमारे पास में इकोनॉमिक ऑटोनॉमी नहीं रह पाएगी। तो क्यों ना हम मतलब हर एक कंट्री ऐसा नहीं चाहेगा क्या कि भाई वो अपनी इकोनॉमिक ऑटोनॉमी इंश्योर कर सके और मॉनेटरी पॉलिसी जब भी फाइनलाइज हो तो उसमें ये नहीं देखना पड़े कि हाँ जी यूएसए की क्या पॉलिसी है। आज रशिया और चाइना एक तरफ और यूएस इस तरफ एक तरफ, इनके बीच में जियोपॉलिटिकल राइवलरी चल रही है, लड़ाई ज़बरदस्त आमने सामने, और इसी प्रोसेस, इसी राइवलरी के चलते de-dollarisation के प्रोसेस को एक पुश मिल रहा है। और इंडिया भी देखो अपनी तरफ से एफर्ट्स कर रहा है, पहले भी किए हैं कि कहना कैसे ना कैसे क्या हम दूसरे अरेंजमेंट्स पे फोकस करें। फॉर एग्जांपल बार्टर अरेंजमेंट, मान लो ईरान से हमारा कुछ लेन देन हो रहा है आज, तो वो हो रहा है डॉलर्स की बजाय बार्टर सिस्टम में। ईरान हमें कुछ कंसाइनमेंट भेजता है और उसके बदले में हम भी कुछ कंसाइनमेंट भेज देते हैं, ठीक है। हाँ, वैल्यूएशन जो है वो इस तरीके से मैनेज कर लिया जाता है कि अगर ईरान से हमारे क्रूड ऑयल आता है तो ईरान को जो भी ज़रूरतें हैं, फॉर एग्जांपल राइस की ज़रूरत है, तो हम उसी हिसाब से चावल भेजते हैं उनको, तो तेल के बदले चावल, ये बार्टर सिस्टम हो गया। तो ऐसे में इंडिया ने पहले भी एंगेजमेंट्स रखी हैं, पर वही चीज़ है कि अब जो है कैसे भी करके एक de-dollarisation का जो प्रोसेस है उस पर रशिया ने तो देखो अपनी तरफ से पूरे, कहते हैं ना कि अपने पूरे फ्लड गेट्स हैं वो ओपन कर रखे हैं। शुरुआत होती है 2014 में जब रशिया ने एनेक्स किया क्रीमिया को और उसके बाद में सैंक्शंस लगा दिए। तो रशिया ने तो देखो अपनी तरफ से डॉलर का जो डिपेंडेंसी है, डॉलर पे डिपेंडेंसी है, उसको रिड्यूस कर दी। कैसे, ये देखो इसमें थ्री प्रॉन्स्ड एफर्ट्स हैं यहाँ पर बताए जा रहे हैं रशिया के। पहला कि रशिया ने डॉलर डोमिनेटेड एसेट्स जो भी हैं उनको 2021 आते आते 16% तक ला दिया है, एकदम रिड्यूस करते करते, ठीक है। इसके अलावा इस रशिया ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है कि यूएस की जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो डॉलर है उसको अभी तक नेशनल वेल्थ फंड में वो 186 बिलियन डॉलर तक उसका चल रहा है, तो उसको और रिड्यूस करेगा वो, मतलब कि डॉलर पे डिपेंडेंसी हमें रखनी ही नहीं है। पहला पॉइंट तो ये। दूसरा, रशिया ने क्या कर रखा है कि जो ट्रेड करता है रशिया, वो यूएसए की जो डॉलर है उसकी प्रायोरिटी, उसको प्रायोरिटी में ना रखते हुए नेशनल करेंसीज को फोकस में रख रहा है। जैसे कि रूबल के कंपेयर, रूबल का ट्रांजैक्शन करे रुपए के साथ में, रुपी के साथ में, इंडियन रुपी के साथ में, तो इसमें क्या हो जाएगा कि यूएसए के डॉलर की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो नेशनल करेंसीज के बीच में बायलैटरल ट्रेड को प्रमोट करना चाहता है। तो ऐसे में आप देख सकते हो ब्रिक्स कंट्रीज के साथ में जो रशिया का ट्रेड है वो यूनाइटेड स्टेट्स के डॉलर के अगर वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें ना, तो आप देखो कि 2013 में 95% जो भी ट्रेड था ना ब्रिक्स कंट्रीज में, रशिया ब्रिक्स कंट्रीज के साथ में जो रशिया का, वो 95% हुआ करता था, जो कि घट करके सिर्फ 10% आ गया 2020 में। तो कितनी डिपेंडेंसी रिड्यूस कर दी। और तीसरा, रशिया ने अपना खुद का एक नेशनल इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम तैयार कर रखा है, मिर। 2015 से बाद तक अभी तक देखें तो रशियन बैंक्स जो हैं, जिनको भी ये इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस डिनाई कर रखे हैं, वो सारे के सारे बैंक्स क्या है, इस मिर वाले इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम पे काम कर रहे हैं। तो अब आप देख लो कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, ट्रेड और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन तीनों तरफ से रशिया ने तो अपने आप को इम्यून कर रखा है कि कैसे भी करके हमें डॉलर्स पे इतना रिलाई नहीं करना है। बेशक डॉलर का जो डोमिनेंस है वो अभी बहुत ज़्यादा है, पर एक शुरुआत तो हो गई और चाइना भी इसमें कंटिन्यू है। ऐसे में जो अब देखो कि ये रशियन जो स्टेप्स हैं डॉलर को, डॉलर पर डिपेंडेंसी को रिड्यूस करना, तो राइटर बोल रहे हैं कि इतना कोई एनएफ तो नहीं है कि रशिया इस चीज़ इंटरनेशनली अपने आप को एकदम प्रोटेक्ट कर पाएगा, ठीक है, पर फिर भी एफर्ट्स तो शुरू हो गए ना। दूसरी तरफ चाइना की बात करें तो चाइना लगातार अपनी जो करेंसी है रेमेनबी, ठीक है, उसको लगातार बढ़ा रहा है। और रमेन रेमेनबी की ट्रेडिंग के लिए हांगकांग, सिंगापुर और यूरोप में चाइना ने ट्रेडिंग सेंटर्स भी ओपन कर दिए हैं कि हाँ भाई रेमेनबी में कोई भी अगर व्यापार करना चाहता है रेमेनबी की वैल्यूएशन में डॉलर को हटा करके, तो बोला हम उसको अलाउ करेंगे। तो चाइना अपनी करेंसी को और ज़्यादा एक्सपेंड कर रहा है। 2021 में पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने सबमिट किया एक global sovereign digital currency, that means अपनी खुद की जो डिजिटल करेंसी जिसको हम बोल सकते हैं ई युआन, या ठीक है ना, मतलब वहाँ की जो करेंसी है उसको रेमेनबी भी बोला जाता है, और करेंसी की जो एक यूनिट होती है उसको युआन बोला जाता है। युआन का मतलब होता है एक सर्क्यू, एक यूनिट जो कि सर्कल में यूं बनी हुई रहती है, ठीक है, मतलब एक तरीके से ओल्ड सिल्वर कॉइन, चाइनीज़ में, चाइनीज़ या मैंड्रिन जो लैंग्वेज है उसमें युआन का मतलब होता है ओल्ड सर्क्यूल सर्कल, मतलब सर्कुलर शेप में ओल्ड कॉइन सिल्वर से बने हुए हैं, ठीक है। तो युआन और रेमेनबी दोनों को इंटरचेंजेबली यूज़ किया जाता है, ठीक है, बट रेमेनबी है वो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड एक तरीके की करेंसी है, जबकि युआन एक यूनिट है, जैसे एक सिक्का हम जिसको बोल देते हैं कि एक रुपए का सिक्का है, दो का सिक्का है, उस तरीके से। तो इंटरनेशनली डिजिटल करेंसीज को प्रमोट कर रहा है चाइना अपनी तरफ से, तो ये भी एक कदम उठाया जाए। तो रशिया अपनी तरफ से एफर्ट्स कर रहा है, चाइना अपनी तरफ से एफर्ट्स कर रहा है कि कैसे भी करके अपनी खुद की करेंसी को इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिले ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड में। आईएमएफ में अगर बात करें, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में, उसमें भी देखो 2016 में जो स्पेशल ड्राइंग राइट्स हैं एसडीआर, उसमें क्या होता है, ये एक तरीके की आईएमएफ की करेंसी ही होती है, पर ये ऐसी करेंसी नहीं है जिसको कि कहीं किसी सोवरन कंट्री की बैकिंग हो, बस ये है कि एक तरीके से एक आइडिया है या फिर एक कह सकते हैं ना पेपर है ये, ठीक है, और उस पेपर को बैकिंग दी जाती है अलग अलग कंट्रीज़ के कंट्रीब्यूशन के द्वारा। तो ऐसे में उस कंट्रीब्यूशन में चाइना की जो रेमेनबी है या फिर जिसको हम युआन बोल रहे हैं उसका कंट्रीब्यूशन बहुत हद तक बढ़ा है। तो ऐसे में एसडीआर में, एसडीआर का जो बास्केट, बास्केट का मतलब डिफरेंट करेंसीज जो कि इस एसडीआर को बैकिंग देती है कि हाँ जी हम इसको सपोर्ट करते हैं कि इसको आप एक करेंसी की तरह यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे में आईएमएफ की जो करेंसी है that is SDR, special drawing rights, उसकी बास्केट में रेनमिनबी को 2016 में ऐड कर दिया था। तो आप देख सकते हो कि कितना असर्शन आ रहा है लगातार चाइना अपनी करेंसी को कैसे प्रमोट कर रहा है। इसके अलावा यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने भी यूरोपियन जो यूरो है, ठीक है, उसको 500 मिलियन वर्थ का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के तौर पे आप अपना खुद का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो युआन डोमिनेटेड सिक्योरिटीज़ के तौर पे डेवलप कर रखा है। मतलब ये कि यूरोपियन सेंट्रल बैंक है ना, उसने अभी तक लगभग 500 मिलियन यूरो की वैल्यू जितनी होती है ना, उतना युआन डोमिनेटेड सिक्योरिटीज़ को रख रखा है। इसका मतलब क्या हो गया कि यूरोप और चाइना के बीच में ट्रेड इतना ज़्यादा हो चुका है कि Chinese dominated, Chinese currency dominated जो सिक्योरिटीज़ हैं उनको फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के तौर पे यूरोपियन सेंट्रल बैंक अपने पास में रखता है। तो ऐसे में आप देख सकते हो कि de-dollarisation की तरफ चाइना ने भी अपने पूरे अच्छे से कदम उठा रखे हैं। पर ये इतना आसान नहीं है। यूएस का जो डॉलर है ये देखो लगातार इंटरनेशनल ट्रेड और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में अपनी रोल को डोमिनेटिंग रोल में कंटिन्यू बनाए रख रहा है। 1970 के दशक से लेकर अभी तक देखें तो सऊदी अरब और यूएस दोनों के बीच में एक डील साइन होती है कि ग्लोबल एनर्जी ट्रेड को हम डॉलर में ही कंटिन्यू करेंगे, और सऊदी अरब ओपेक कंट्रीज़ में लीडिंग प्रोड्यूसर है अगर क्रूड ऑयल की बात करें तो। तो ऐसे में और एनर्जी सिक्योरिटी सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आजकल जितनी भी इकोनॉमीज हैं उन सब में। तो ऐसे में ये जो एक स्टैंड था 1970 का जिसमें डॉलराइजेशन हो गया था वो अभी तक लग, बड़ा बढ़ता चला गया। दूसरी तरफ ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, जिनको स्टैब्लिश किया गया था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो बर्बादी हुई है वेस्टर्न यूरोप में या फिर यूरोपियन कंट्रीज़ में, उनको रिकंस्ट्रक्ट करना और, और उनको इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ाना, उसके लिए जब आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को स्टैब्लिश किया गया था तो वो भी धीरे धीरे इनइफेक्टिव होते चले गए, तब जाकर के डॉलर का और ज़्यादा डोमिनेशन आ गया। ठीक है, आज देखो यूएसए की गवर्नमेंट अपने हिसाब से जो फॉरेन, जो कहते हैं ना कि अपनी जो इंटरेस्ट रेट्स हैं उनको जब डिफाइन करती है तो उसका असर सीधा देखने को मिलता है इंटरनेशनली। जैसे फॉरेन पॉलिसी क्या है यूएस की, उसके हिसाब से डॉलर का यूज़ करना, और उसी फिर डॉलर की जो प्राइस है या जो वैल्यू है उसका असर फिर दूसरी जो डोमेस्टिक इकोनॉमीज है, फॉर एग्जांपल हमारी खुद की इकोनॉमी है, चाइना की इकोनॉमी है, कोई दूसरे कंट्री की इकोनॉमी है, उस पर सीधा असर।
इस ये पूरी पकड़ हो गई यूएसए की। इसके आगे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में आज देखें जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं उनमें 60% के लगभग तो डॉलर ही है। दूसरा, ग्लोबल ट्रेड जितना होता है उसका 70% जो ट्रेड है वो डॉलर की वैल्यूज़ में ही होता है। ऐसे में ये बहुत बड़ा सवाल है कि इतना वॉल्यूम है यूएस की डॉलर का इंटरनेशनल सिस्टम में, इकोनॉमिक सिस्टम में, तो वो कैसे कम होगा। और रही सही में एक साइकोलॉजी और ऐड हो चुकी है, दिमाग में एक भ्रांति होती है ना, या डॉलर से मतलब दिमाग में क्या आता है कि सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस वाली करेंसी कौन सी है, रिस्क फ्री करेंसी कौन सी है, तो डॉलर ही दिमाग में आती है। अगर वैल्यू स्टोर करनी है तो डॉलर ही दिमाग में आती है। अगर हम देखते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व तो भी हम डॉलर्स में वैल्यूएशन देखते हैं, चाहे हमारे पास में गोल्ड भी है, एसडीआर भी है, युआन भी है, मानो कुछ भी इंटरनेशनल करेंसी जिन जिनको इकट्ठा करके हम बोलते हैं भाई 630 बिलियन यूएस डॉलर हमारे पास में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। तो वैल्यूएशन हम किस में कर रहे हैं, यूएस डॉलर में। तो एक साइकोलॉजी और ऐड हो चुकी है। तो ऐसे में डॉलर को एकदम से बंद करना ये तो देखो पॉसिबल है नहीं, पर हाँ ये चीज़ है कि एक ट्रिगर दब चुका है जिसमें एफर्ट्स हो रहे हैं कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व या फिर इंटरनेशनल ट्रेड है उसकी वैल्यूएशन या तो गोल्ड में हो या यूरो में हो या दूसरी कोई फॉरेन करेंसीज में हो। देखो ये बात ठीक है कि जिस तरीके से यूरोपियन यूनियन ने या फिर यूरोपियन कंट्रीज़ ने यूएस यूएसए के साथ मिलके रशिया पे सैंक्शंस लगाए, तो स्विट्ज़रलैंड जो कि एकदम न्यूट्रल कंट्री है, जो अपनी खुद की एक करेंसी चलाता है, यूरोपियन यूनियन का मेंबर है नहीं वो, वहाँ की करेंसी है स्विस फ्रैंक। तो स्विट्ज़रलैंड में भी रशिया पे सैंक्शंस जब लगाए गए तो उसको ज्वाइन कर लिया, इवन यहाँ तक कह दिया कि हमारी जो करेंसी है उसका यूज़ नहीं करेगा रशिया, कहीं पर भी कोई लेन देन करना चाहता है तो। पर वही चीज़ है कि आप कितनी ही अपनी कहते हैं ना मोनोपोली क्रिएट करो, कितना ही आप अपना कोलेशन क्रिएट करो, अलायंस क्रिएट करो, सैंक्शंस लगाओ, प्रेशर बनो, पर जिस तरीके की अब जो डिफरेंट इकोनॉमिक पावर्स हैं वो अब अपने स्कोप्स हैं वो डिफरेंट डाइवर्सिफाई करने की एफर्ट्स कर रही हैं। फॉर एग्जाम्पल चाइना और रशिया का तो हम देख चुके हैं, और इंडिया भी अब अपनी जो रुपी है उसकी वैल्यू को बढ़ाने की एफर्ट पूरी कोशिश कर रहा है, पूरी एफर्ट्स लगा रहा है। एक तो क्या है कि हमारे पास में और चाइना के पास में जो एक पॉपुलेशन का जो स्ट्रेंथ है, इंटरनेशनल अगर बात करें तो फाइनेंशियली सबसे ज़्यादा अगर डिमांडिंग कोई कंट्रीज़ हैं, पॉपुलेशन अब डिमांड कौन करेगा, पॉपुलेशन करेगी, और पॉपुलेशन वाइज इंडिया और चाइना दोनों वर्ल्ड के दो मोस्ट पॉपुलस कंट्रीज़ हैं। तो इस केस में इंडिया भी इस लाइन में लगातार बढ़ रहा है। 2008 में जब ग्लोबल सब प्राइम क्राइसिस आए थे ना, तब भी यूएसए की इकोनॉमी में जिस तरीके से क्राइसिस आए थे, सबसे बड़ी प्रॉब्लम में ही वेस्टर्न कंट्रीज ही रही थी उस टाइम पे 2008 में जब ये क्राइसिस आया था। तो उस टाइम पर ये वेस्टर्न कंट्रीज़ की जो करेंसीज हैं उनको चैलेंज करना शुरू कर दिया था। तो शुरुआत तो उस टाइम पे हो गई थी, पर वो इतना पेस नहीं पकड़ पाई। पर अभी की जो सिचुएशन जिस तरीके से आ रही है ना, वो ये कि de-dollarisation की तरफ अब कंट्रीज ओपनली ओपनली काम कर रहे हैं। यूएस जो है, यूएसए जो है वो अपने डॉलर को वेपन, वेपन की तरह यूज़ करता है और साथ में ये जो पाथ है जिसमें डॉलर पे डिपेंडेंसी को रिड्यूस करना है, ये इतना आसान भी नहीं है, पर एफर्ट्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। तो ये है पूरा कि कैसे इंटरनेशनल मार्केट की अगर हम बात करें। फिर एक पॉइंट और था यहाँ पर कि चाइना के सामने जो रेनमिनबी है उसको जल्दी से ज़्यादा प्रमोट करने में मुश्किलें एक कारण की वजह से और आ रही है, वो है कन्वर्टिबिलिटी, कि जो रेनमिनबी है उसको दूसरी जो फॉरेन करेंसीज है उनके साथ में जल्दी से कन्वर्ट करना, कि भाई रेनमिनबी से दूसरी कोई करेंसी, जैसे मान लो रुपी है इंडिया का, इंडिया चाइना के बीच में ट्रेड हो रहा है, तो रेनमिनबी रुपी में कन्वर्ट हो और फिर रुपी रेनमिनबी में कन्वर्ट हो जल्दी से, और उनके बीच में कॉन्फिडेंस हो दोनों कंट्रीज़ के बीच में, और साथ में इंटरनेशनली भी रिकॉग्नाइज किया जाए कि हाँ जी ये दोनों करेंसी जो है वो एक दूसरे के साथ में इस तरीके से कनेक्टेड है और दोनों ट्रेड कर रहे हैं। तो उसके लिए भी चाइना को कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि रेनमिनबी अभी प्रॉपर कन्वर्टिबिलिटी अचीव नहीं कर पाया है, जबकि डॉलर आपको पता है कन्वर्ट आराम से होता है। किसी भी कंट्री में जाओ, डॉलर दो और उसके बदले आप आराम से उस पर्टिकुलर कंट्री की करेंसी ले सकते हो। फॉर एग्जांपल आप मान लो आपके पास में डॉलर्स है और आप थाईलैंड गए घूमने, तो वहाँ पे आपने डॉलर दे दिया ना, तो वहाँ की जो करेंसी है वो आपको वहीं पे दे दी जाएगी कन्वर्ट करके, क्योंकि डॉलर पे जो साइकोलॉजिकल कॉन्फिडेंस है लोगों का, वो चीज़ उसको क्या और रेलेवेंट बनाती है। तो ये भी एक थोड़ा मुश्किल का काम है कि डॉलर पे डिपेंडेंसी रिड्यूस करना इतना आसान भी नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है clean energy must use the battery of circular economy. देखो इसमें ये बताया जा रहा है, आर्टिकल को लिखा है आकांक्षा त्यागी जी ने। इनका ये कहना है कि हम अगर रिन्यूएबल Energy या Clean Energy की तरफ शिफ्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें ज़रूरी है कि एक सर्कुलर इकोनॉमी बनाई जाए। सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब ये होता है कि एक बार आपने कोई प्रोडक्ट तैयार किया, उस प्रोडक्ट को यूज़र ने यूज़ किया और उसके बाद में वो ख़राब हो गया, किसी भी वजह से उसको छोड़ दिया, तो ऐसे में उस छोड़े हुए प्रोडक्ट को रीयूज़ करने के लिए हमें व्यवस्था करनी होगी, जिसमें उसको डिसमेंटल किया जाए और डिसमेंटल करने के बाद में अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया जाए और उन पार्ट्स को जिनको एज इट इज़ यूज़ किया जा सकता है उनको फिर से नए प्रोडक्ट बनाने में काम में लिया जाए और जिनको हल्की फुल्की प्रोसेसिंग की ज़रूरत है उनको प्रोसेस करके अगले प्रोडक्ट में यूज़ किया जाए। तो ऐसे में क्या होगा कि एक लगातार हम एक नया सिस्टम तैयार कर लेंगे। इससे क्या है कि नेचर पे जो प्रेशर है वो डाउन कर पाएंगे। और ये चीज़ हमारे यहाँ पर बजट सेशन के टाइम पे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बोला भी कि हम जो है वो सोलर Energy और बैटरी इकोसिस्टम को आने वाले टाइम पे बढ़ाएंगे, जो कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को बूस्ट करेंगे। तो राइटर जो है वो बोल रही है कि हमें ज़रूरत है एक सर्कुलर इकोनॉमी की। देखो अगर हम मार्केट एस्टिमेट्स की बात करें कि मार्केट में क्या वैल्यूएशन चल रहा है, तो एक Cicular Economy जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर हम सही में चाहें कि जितना भी रिन्यूएबल Energy की तरफ हम जाएंगे उतना ज़्यादा आपको पता है वेस्ट भी जनरेट होगा, क्योंकि एक बार सोलर पैनल आपने बना दिया, वो सोलर पैनल कभी ना कभी तो ख़राब होगा, और ख़राब हो गया तो क्या उसको आप कचरे में डालोगे? कचरे में डालना तो पॉसिबल होगा नहीं। अगर कचरे में डाला जाएगा तो फिर एनवायरनमेंट के लिए लॉसेज हैं और उसका अल्टीमेटली कॉन्सिक्वेंस हमें उठाना पड़ेगा। तो क्यों ना उसको सर्कुलर इकोनॉमी का पार्ट बना दिया जाए और उसी के पार्ट्स को डिसमेंटल करके और यूज़ किया जा सके। तो ऐसे में अगर हम international renewable renewable energy agency IRENA के हिसाब से देखें, जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका ये कहना है कि सस्टेनेबल Energy फ्यूचर के हिसाब से हम देखें, that means कि हम Energy डिपेंडेंसी इस तरीके से हमारी डाइवर्सिफाई करें कि आने वाले टाइम पर Energy ख़त्म ही ना हो या फिर हमें किसी दूसरे कंट्री पे डिपेंडेंसी ना रखनी पड़े। तो इसके लिए ये बात है कि 2030 आते आते इंडिया में आप देख सकते हो कि टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो होगी वो बहुत ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि हम टारगेट क्या लेके चल रहे हैं कि 2070 तक आप देख सकते हो कि हम कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनना चाहते हैं। तो रिन्यूएबल Energy का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सोलर कैपेसिटी कितनी होगी? 325 किलो टन। आप देख सकते हो इतना ज़्यादा हमारे यहाँ पर वेस्ट जनरेट हो जाएगा एक घंटे। मतलब आप यहाँ पर देख सकते हो अच्छे से कि कचरा कितना प्रोड्यूस होगा रिन्यूएबल Energy की वजह से, जिसको कि हमें रिसाइकिल करने की ज़रूरत है, वो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 2030 तक 325 किलो टन जो renewable energy used solar power, solar जो पैनल होंगे जिनको हमें रिसाइकिल करने की नौबत आएगी, वो इतना वेस्ट जनरेट हो जाएगा। ठीक है जी। दूसरा, 325 किलो टन का कचरा तैयार हो जाएगा, प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो ये कचरा कचरा हो गया तो फिर बाद में फिर नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करो, वो नुकसान हो जाएगा। इसके अलावा एक कंसल्टिंग फर्म है J M K research and analytics, उन्होंने अपने एस्टिमेशन में ये बताया है कि 2030 तक इंडिया में जो बैटरी रिसाइकलिंग की अगर बात करें तो वो होगी लगभग 23 गीगावाट आवर की। इसका मतलब बैटरी की कैपेसिटी की बात कर लो और इधर सोलर पैनल की कैपेसिटी की बात कर लो, दोनों कितना ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे वेस्टेज को, तो ज़रूरत है एक सर्कुलर इकोनॉमी की। इसके अलावा council on energy environment and water C double E W C, ठीक है, इसका, इसके हिसाब से एस्टिमेशन देखें तो जो टारगेट है हमारा नेट जीरो टारगेट अचीव करना, तो उसके लिए बात ऐसी है कि हमें सत्रह सौ बयानवे गीगावाट तक का तो विंड Energy अचीव करना होगा और छप्पन सौ तीस गीगावाट तक का सोलर Energy इंस्टॉलेशन को अचीव करना होगा, तब जा कर के नेट जीरो टारगेट को हम अचीव कर पाएंगे। तो ऐसे में हम जो टारगेट लेकर के चल रहे हैं रिन्यूएबल Energy के बेसिस पे, उसके लिए हमें सोचना होगा, नहीं तो क्या है, टारगेट एक तरफ तो अचीव होगा, दूसरी तरफ एनवायरमेंटल कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलेंगे, तो वो ठीक नहीं है। तो ऐसे में राइटर जो हैं वो सजेशंस दे रहे हैं। पहला तो एक क्लियर फ्रेमवर्क होना चाहिए।
पॉलिसी जो है वो इस तरीके से बननी चाहिए कि आज के टाइम पे जो भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है उसको मैनेज करने के लिए जो रूल्स हैं उनको रिवाइज़ किया जाए, क्योंकि मार्केट में जब भी कोई प्रोडक्ट अगर लॉन्च हो रहा है तो उस प्रोडक्ट को लॉन्च करने वाली कंपनी की एक प्रॉपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आपके प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद में अगर यूज़र कचरे में डालता है तो आप उसको कलेक्ट करवाओगे। इसको बोलेंगे एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब कि एक प्रोड्यूसर ने अगर कोई कंपोनेंट तैयार किया है और तो उसी की जिम्मेदारी है कि उसको वो रिकलेक्ट करे और उसको रीप्रोसेस करे, नहीं तो क्या होगा कि वो केवल पैसा कमाने के चक्कर में एक कंपनी केवल और केवल प्रोडक्शन पे ध्यान देगी, ये नहीं देखेगी कि उसकी कोई जिम्मेदारी भी है, इकोलॉजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ऐसे में वेस्ट प्रोडक्ट को कलेक्ट करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, प्रॉपर उनका मैनेजमेंट भी होना चाहिए। फिर क्या है कि उस प्रोडक्ट को आप रिकलेक्ट करके आराम से जो दूसरे प्रोडक्ट नए प्रोड्यूस कर रहे हो उनमें यूज़ करो आराम से, क्या प्रॉब्लम है। तो इसके लिए ज़रूरत है एक रिवाइज्ड रेगुलेटरी प्रोविज़न की। दूसरा सजेशन राइटर ये दे रही है कि जो भी कचरा बन रहा है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का, चाहे हम रिन्यूएबल Energy कंपोनेंट्स की बात करें, तो उनको कचरे में डालने को बंद करें कि डंपिंग नहीं की जाएगी और उनको जलाया नहीं जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि अगर जलाया जाता है तो बहुत नुकसान होता है, हवा में भी टॉक्सिक जो गैसेज हैं, सल्फर डाइऑक्साइड जैसी गैसेज हैं वो मिलती हैं, और डंप किया हुआ कचरे वाले एरिया, कचरा बना करके उसको एकदम खुले में डाल दिया तो फिर बारिश आने के साथ में जो कैडमियम जैसे पॉइजनस जो मिनरल्स हैं या मेटल है वो क्या करता है, लीच लीच करके या फिर परकोलेट कर जाता है, तो फिर बाद में वो सॉइल को भी डिग्रेड कर देगा और ज़्यादा नीचे नीचे तक चला गया तो ग्राउंड वाटर को पॉल्यूट कर देगा। तो ऐसे में प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए रिन्यूएबल Energy के लिए, जो भी हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, चाहे वो मेटल कंटेंट हो या नॉन मेटल कंटेंट हो, पैनल को बनाने में जो भी यूज़ हो रहा है उसको प्रॉपर मैनेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि नहीं तो फिर वो फूड चेन में एंटर हो जाएंगे और आपको पता है कितनी प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो ऐसे में देखो एक सिंपल स्टडी में ये पता पड़ा है कि जब सोलर पैनल को एकदम कचरे में डाल दिया जाए तो उसमें हैवी मेटल्स होते हैं, जैसे कैडमियम हो गया, ठीक है, तो ये क्या करते हैं कि फोटोवोल्टाइक सेल में 90% के लगभग होता है ये कंटेंट। अब ये जो लीचिंग हो जाएगी इसकी, एक तो हो गया क्या लेड और एक कैडमियम, लेड का 90% और कैडमियम 40%, ये क्या है टॉक्सिसिटी बढ़ा देगा, कंडीशन जो है आसपास की उनको एसिडिक बना देगा, तो सॉइल भी ख़राब हो गई और फिर बाद में आप वैसे ग्राउंड वाटर में अगर मिक्स हो गया तो वैसे टॉक्सिक हो जाएगा, तो वैसे प्रॉब्लम हो जाएगी, वैसे ही कितनी खतरनाक बीमारियां चल रही हैं। इसके अलावा अगर उन सोलर पैनल्स को जला दिया जाएगा तो सल्फर डाइऑक्साइड जैसे कंटेंट है वो हवा में मिलेंगे, या फिर जो वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं वीओसीज जिनको हम बोलते हैं, वो भी हवा में मिलेंगे, तो एयर पॉल्यूशन हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट सजेशन दे रही है राइटर कि एक प्रॉपर रिसर्च एंड development पर भी हमें जाने की ज़रूरत है। ऐसे में जो रिन्यूएबल Energy इंडस्ट्री है उनको इसके लिए बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक प्रॉपर रिसाइकलिंग टेक्नोलॉजी जब तक हमारे पास में नहीं होगी तब तक हम एक सस्टेनेबल मैनर में इस Energy डिपेंडेंसी को कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो इसके लिए देखो जो भी सेलर सोलर पैनल है या विंड मिल्स हैं, ठीक है, उनको आप डिसमेंटल करो प्रॉपर, उसकी डिसअसेंबली करो। डिसमेंटल का मतलब उनको खोलो तोड़ो, या फिर आपको लगे कि हाँ कुछ कंपोनेंट्स ठीक हैं जिनको यूज़ किया रीयूज़ किया जा सकता है तो उनको डिसमेंटल करके निकाल लो। इसके लिए देखो ज़्यादातर मैनुअल प्रोसेसेस हैं और कुछ ऑटोमेटेड प्रोसेसेस हैं, तो इसको हमें फोकस में लाना होगा। इसके लिए नए मेथड्स रिसर्च करने होंगे। इसके लिए जो भी कंपनियां हैं उनको रिसर्च एंड development में और एफर्ट्स लगाने होंगे। देखो डिसअसेंबली जो है वो मैकेनिकली, थर्मली और केमिकली तीनों तरीके से की जा सकती है। मैकेनिकली का मतलब क्रश कर दो उसको, थर्मली का मतलब हाई टेम्परेचर पे उनको हीट अप करो जिससे कि वो कंपोनेंट्स अलग अलग हो जाएं। केमिकली अगर आपके पास में कोई केमिकल अवेलेबल है तो वो डाल दो जिससे कि आप कंपोनेंट्स को सेपरेट कर सको, जिससे कि जो रीयूजेबल मटीरियल है वो तो रीयूज़ कर सकते हैं हम आसानी से। रिसाइकलिंग प्रॉपर होनी चाहिए और उसके लिए एक एफिशिएंट एनवायरनमेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि रिसाइकलिंग कर रहे हैं तो नुकसान ज़्यादा हो रहा है एनवायरनमेंट को, नहीं नहीं, नुकसान कम होना चाहिए। तो इसके लिए क्या होगा, एक प्रॉपर टेक्नोलॉजी development होना चाहिए। फिर इसके आगे अगर देखें तो राइटर ये बताना चाह रही हैं कि डोमेस्टिकल डोमेस्टिक रिसाइकलिंग फैसिलिटी भी हमें डेवलप करने की ज़रूरत है। जैसे किसी भी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे इस तरीके की फैसिलिटीज़ हो जाए, या जहाँ पर भी टाउन है जहाँ पर सोलर पैनल या फिर इस तरीके के रिन्यूएबल Energy अप्लायंसेज यूज़ हो रहे हैं तो उसके लिए काम हो सकता है। और वही बात है, रॉ मटेरियल की सप्लाई को भी फिर इससे हम इंश्योर कर पाएंगे, ठीक है ना। आ जाओ फिर चौथा पॉइंट क्या बता रही हैं, फाइनेंस। भाई सीधी सी बात है, पैसे की कमी नहीं आनी चाहिए। इनोवेशन में हमारे इंडिया में कमी जिसकी रहती है उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फंडिंग की, क्योंकि रिसर्च एंड development में पैसा बहुत लगता है और पैसे के लिए स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को साथ में आना होगा और इसके लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर भी फोकस करना होगा, तब जाकर के एक प्रॉपर रिसाइकलिंग इकोसिस्टम हम डेवलप कर पाएंगे। नहीं तो वेस्ट को वेस्ट ही बना बना हुआ छोड़ देंगे और उसको रिसाइकिल नहीं करेंगे तो फिर बाद में लॉन्ग टर्म में हमें नुकसान उठाने पड़ते हैं। पांचवा सजेशन, हमें ज़रूरत है कि एक जो प्रोडक्ट की जो डिज़ाइन है वो एकदम प्रॉपर होनी चाहिए। कैसे कि आज आपने कोई सोलर पैनल तैयार किया तो इतना कॉम्प्लेक्स मत बनाओ उसको कि कल को ना वो अगर वो ख़राब हो जाता है, माल फंक्शन करना शुरू कर दे तो वो कचरा बन गया। रिपेयर भी कराना मुश्किल नहीं होना चाहिए, रिपेयरिंग भी प्रॉपर हो, और अगर वो ख़राब हो गया तो उसको डिसमेंटल डिसअसेंबल करने में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो ऐसे में उसकी डिज़ाइन जो है वो इसी तरीके की होनी चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ये चीज़ें भी इंप्रूव करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में भी रिसर्च एंड development का काम हो गया। साथ में जो प्रोडक्ट आउटडेट हो गया है, जिसको हम छोड़ रहे हैं, उसको प्रॉपर रिसाइकिल करना आसान हो, इस तरीके की डिज़ाइन होनी चाहिए। फिर छठा सजेशन कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट को एक स्ट्रिंजेंट क्वालिटी मैनेज करने के लिए स्टैंडर्ड्स फिक्स करने होंगे। इसका मतलब ये कि सरकार को ऐसे स्टैंडर्ड्स फिक्स करो कि भाई ये जो कंपोनेंट है, कोई भी चिप है, कोई भी सोलर पैनल आप बना रहे हो, कुछ भी आप तैयार कर रहे हो, तो उसके प्रोडक्शन में ये मिनिमम स्टैंडर्ड्स आपको ध्यान में रखने होंगे। उससे क्या होगा कि उन स्टैंडर्ड्स को आप इस तरीके से फॉर्मुलेट करो कि कल को ना वो पैनल यूज से आउट हो जाए तो उसको रिसाइकिल किया जा सके प्रॉपरली, ठीक है। तो एंड ऑफ द लाइफ के टाइम पे वो कंपोनेंट्स को सेपरेट किया जा सके और यूज किया जा सके। तो भाई बात ऐसी है कि क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों चीज़ों के हिसाब से हमें सोचना ज़रूरी है। क्वालिटी प्रोडक्ट होंगे तो एनर्जी एफिशिएंसी भी आएगी, और क्वालिटी प्रोडक्ट होंगे तो रिपेयर करने में प्रॉब्लम भी नहीं आएगी, और क्वालिटी प्रोडक्ट होंगे तो उनको रिसाइकिल करने में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब देखो हमारे यहाँ पर जो रिसाइकलिंग की बात करें, जो कचरे को कलेक्ट करने की बात करें, ये सारा काम और उनको जो एक कहता ना कि पूरा सर्कुलर इकोनॉमी की अगर हम साइकिल की बात करें तो उसमें ज़्यादातर इनफॉर्मल सेक्टर के लोग काम किया करते हैं, जो कि socio economically backward backward strata से आते हैं, तो उनको हमें आगे लाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो भी इम्प्रूव हो, ऐसे में उनको जो उनसे वो लोग जो काम करते हैं, जो अपने हाथों से डिसमेंटल करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को, उनको भी आप एक सेफ एंड सिक्योर एनवायरनमेंट दो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कल को ना आप सोलर पैनल को डिसमेंटल करने के लिए या फिर जो रिसाइकिल करने के लिए आपने बात तो कर दी, पर उसमें प्रॉब्लम यह है कि जो लोग इन्वॉल्व हैं उस रिसाइकलिंग के प्रोसेस में, उनको उन टॉक्सिक मटेरियल्स के साथ में इंटरेक्ट करना पड़ता है, जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म में उनका शरीर खराब हो जाते हैं। तो उस पर भी ध्यान देना होगा। तो ऐसे में एक स्टैंडर्ड सेफ स्टैंडर्डाइज कहता ना कि सिस्टम बनाने की ज़रूरत है, ठीक है, और वेजेस भी एकदम प्रॉपर मिलनी चाहिए। तो बात ऐसी है कि अगर हम इन सारे सजेशंस को इग्नोर करते हैं तो हमें नुकसान उठाना पड़ेगा। बाकी ये अपने आप में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमने डेटा देखा ना कि जब हम चाह रहे हैं कि 2070 तक net neutral carbon net neutral country बनना चाहते हैं, तो रिसर्च एंड development और ये इन्वेस्टमेंट और ये प्रोसेस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये Clean Energy से रिलेटेड आर्टिकल था जो हमें देखना था, ठीक है। तो देखो इस डिस्कशन में जो भी तीन आर्टिकल्स थे वो हमने डिटेल में देख लिए। Thank you very much for watching this video.